हेलो एवरीवन, आज हम एक ऐसी बेल की बात करेंगे जो हमारे घर के लिए बहुत शुभ होती है और हमारे घर को हरा भरा भी बनाती है। इस बेल का नाम अपराजिता है, इसको विष्णु प्रिया भी कहते हैं। इसके जो फूल होते हैं वो भगवान विष्णु और लक्ष्मी की पूजा में प्रयोग किए जाते हैं और उनको कहा जाता है कि उनको ये फूल बहुत प्रिय होते हैं। ये अलग-अलग कलर में होती है बेल, सफ़ेद, गहरा नीला और आसमानी रंग के फूलों में भी मिलती है। मेरे पास ये पर्पल कलर के फूलों की बेल है और जो इसके फूल होते हैं वो एडिबल होते हैं। इन फूलों का खाने में इस्तेमाल किया जाता है। इन फूलों से आप हर्बल टी बना सकते हैं और इन फूलों का आयुर्वेदिक दवाइयों में बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। इसके जो फूल होते हैं वो अस्थमा और तनाव को दूर करने के लिए काफ़ी सारी औषधियों में इनका प्रयोग होता है। और इन जब ये फूल सूख जाते हैं तो इन्हीं से एक मटर जैसा फल लग जाता है और उसमें ब्लैक कलर के सीड होते हैं। इन सीड से आप आसानी से इस बेल को ग्रो कर सकते हैं। किसी भी नर्सरी में ये आसानी से मिल जाती है। अगर आपके आसपास ये बेल नहीं है तो आप नर्सरी से इसको ख़रीद सकते हैं, या अगर आपको किसी भी अपने आस पड़ोस में दिखे तो आप इसके सीड से आप अपने घर पर लगा सकते हैं। इसको लगाना बहुत आसान है। आप किसी भी छोटे से पॉट में जैसे दूसरे पौधे लगाते हैं उसी तरह आप इसकी मिट्टी तैयार करें। तीन चौथाई गार्डन सॉइल और एक चौथाई कोई भी आप उसमें खाद मिला दें और आप इस के बीजों को उसमें लगा दें। आप इसको मिट्टी में भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास जगह की कमी है तो आप पॉट में लगा दीजिए। ये बहुत जल्दी ग्रो हो जाती है बेल और बहुत जल्दी ही फ्लावरिंग देना शुरू कर देती है। मैंने आज इसके कुछ सीड्स लेकर इसको प्लास्टिक की एक बोतल में लगाया है और जब उसमें ये ग्रो हो जाएंगे सीड्स तब मैं अलग-अलग पॉट में उसको लगा दूंगी। मैंने एक प्लास्टिक की बोतल ली है और उसमें गार्डन सॉइल और थोड़ी सी कंपोस्ट मिलाई है और उसमें जो ये सीड्स हैं उसको डाल के इसको मैं पानी डालकर कुछ देर दिनों के लिए थोड़ी सी शेडी एरिया में रख दिया और जब वो ग्रो हो जाएंगे प्लांट तो इसको मैं दूसरे पॉट में रिपोर्ट कर दूंगी। तो इसके लिए मुझे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा इसकी ग्रोथ के लिए।